नमस्कार, आप देख रहे हैं bihar tak. मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। अब से कुछ दिन बाद कुढ़नी का उपचुनाव होना है और इसके लिए मतदान की तारीख 5 दिसंबर की तय है और चुनाव प्रचार का आज आखिरी दिन है। ऐसे में कुढ़नी के चुनाव प्रचार से दूरी बनाए रखने वाले AIMIM के अध्यक्ष asaduddin owaisi ने अपना वीडियो मैसेज जारी करके इस बारे में जनता के सामने अपनी बात रखी है और जनता से जो कुढ़नी में AIMIM के उम्मीदवार हैं मुर्तजा अंसारी साहब, उनके पक्ष में मत करने की मांग की है।
कर रहे हैं। मेरी आपसे अपील है कि आप मुत्तहिदा तौर पर पाँच तारीख़ के दिन सुबह के अव्वलीन वक्त में अपने घर से, अपने गांव से निकलिए और अपने इत्तेहाद की ताकत का मुज़ाहिरा करिए। बरादरी, मसलक और असबियत से ऊपर उठकर आपकी नज़रें मजलिस को कामयाबी के लिए आपको काम करना है। मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग काम कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला अख्तरुल ईमान की क़यादत में जो काम हो रहा है आप उसको और तक़वियत और मज़बूती देंगे और जनाब ग़ुलाम मुर्तज़ा अंसारी साहब को अपनी दुआओं से, वोटों से उनको कामयाब और कारा कामरान करेंगे। पतंग छाप निशान है, उनको वोट डालकर कामयाब करिए। अस्सलाम वालेकुम।
बता दें कि गुलाम मुर्तजा अंसारी AIMIM के कुढ़नी में उम्मीदवार हैं और इनके चुनावी मैदान में उतरने के बाद AIMIM की तरफ से दावा ये किया जा रहा है कि मुस्लिम वोट इनके खाते में जाएंगे और इसी को लेकर जो है asaduddin owaisi वोट मांगते वीडियो मैसेज के जरिए नजर आए। इसके अलावा asaduddin owaisi ने यह भी बताया कि क्योंकि वो गुजरात के चुनाव में व्यस्त हैं इसलिए वो खुद बिहार के कुढ़नी में आकर मुर्तजा अंसारी साहब के लिए चुनाव प्रचार नहीं कर पाए।
बिहार में कुरनी विधानसभा में जो ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, जहां से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार जनाब ग़ुलाम मुर्तज़ा अंसारी साहब हैं। मैं सबसे पहले आप तमाम से माज़रत चाहता हूं क्योंकि मैं, मैं गुजरात के इंतखाबात में इंतखाबी मुहिम में काफ़ी मसरूफ़ हूँ और उस बिना पर मैं नहीं आ सका, मगर इस वीडियो मैसेज के ज़रिए आपसे माज़रत भी चाहता हूँ और आपसे अपील कर रहा हूँ कि ग़ुलाम मुर्तज़ा अंसारी साहब जिनका निशान पतंग छाप है, आप उनको अपने वोटों से कामयाब करिए, इत्तेहाद के ज़रिए उनको कामयाब करिए। अपनी बिरादरी मसलक से ऊपर उठकर असबियत का शिकार मत होइए, बल्कि पूरे एक होकर ग़ुलाम मुर्तज़ा अंसारी साहब को कामयाब करिए ताकि आपकी आवाज़ बिहार के विधानसभा में जाए और अख्तरुल ईमान साहब, आफ्ताब साहब, आदिल साहब, मजलिस के तमाम ज़िम्मेदारान वहाँ पर जुस्तजू कर रहे हैं।
बता दें कि कुढ़नी में बड़ी संख्या में मुस्लिम उम्मीदवार भी हैं और ऐसे में बड़ा सवाल बना हुआ है कि कुढ़नी के मुसलमान AIMIM को वोट देंगे या फिर महागठबंधन को, क्योंकि AIMIM ने जहां मुस्लिम कैंडिडेट दिया है, वहीं अगर महागठबंधन की बात करें तो जेडीयू की तरफ से मनोज कुशवाहा चुनावी मैदान में हैं। इसके अलावा बीजेपी की तरफ से Kedar Gupta Manoj Kushwaha को चुनौती देते नजर आ रहे हैं। साथ ही वीआईपी की तरफ से नीलाभ कुमार भी चुनावी मैदान में हैं। अब देखना होगा कि AIMIM के लिए वोट तो मांग रहे हैं asaduddin owaisi, लेकिन जब नतीजे आएंगे तब देखना होगा कि AIMIM को कितने वोट कुढ़नी में मिले। बिहार की खबरों के लिए आप देखते रहिए bihar tak.